Hello friends, good evening and welcome to UK Study Circle. दोस्तों, जैसा कि आपको ज्ञात है, UK Study Circle द्वारा इस संडे को यानी थर्ड जनवरी को ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का पार्ट सेवन कंडक्ट करा गया था और आज का ये हमारा वीडियो उसी थर्ड जनवरी को कराए गए टेस्ट पर बेस्ड है। आज के इस वीडियो में हम उस टेस्ट के दौरान पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स पर बात करेंगे और वीडियो के अंत में हम देखेंगे रिजल्ट्स कि रिजल्ट्स में हमारे व्यूअर्स द्वारा कैसा परफॉर्म किया गया और कौन किस पोजीशन पर रहा। साथ ही साथियों, पिछले वीडियो के दौरान आप में से कुछ व्यूअर्स द्वारा हमें टेस्ट से रिलेटेड, टेस्ट कंडक्शन से रिलेटेड कुछ सुझाव दिए गए थे। उनमें से कुछ सुझाव काफ़ी अच्छे थे। आपके सुझावों को हमने नोट कर लिया है और, और लोगों के पास भी इस तरह के कुछ सुझाव हों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही ये टेस्ट सीरीज़ आपके लिए कितनी बेनिफिशियल है, कितनी यूज़फुल हो रही है, ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके सुझावों पर अमल ज़रूर कीजिए, किया, किया जाएगा। जो भी आपके अच्छे सुझाव होंगे उन पर आने वाली वीडियोस में, आने वाले टेस्ट के कंडक्शन में ज़रूर अमल किया जाएगा। तो अभी ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, टेस्ट में जो पहला क्वेश्चन था, उत्तराखंड मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, न्यायमूर्ति विजय कुमार बिष्ट। न्यायमूर्ति विजय कुमार बिष्ट हाल ही में जनवरी से जो है इस पद पर नियुक्त हुए हैं, जनवरी 2020 से। इससे पहले जस्टिस जगदीश भल्ला इस पद पर थे और जनवरी 2020 से आ, कौन है? न्यायमूर्ति विजय कुमार बिष्ट या वी के बिष्ट उत्तराखंड मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। दूसरा क्वेश्चन था, खेल दिवस 2020 के मौके पर अंतर्राष्ट्रीय दौड़ में जो शामिल हुए थे एथलीट विनय शाह, वे उत्तराखंड के किस जिले से संबंधित हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, अल्मोड़ा से। वे अल्मोड़ा के द्वाराहाट से संबंधित हैं और 29 अगस्त को उनके द्वारा 29 अगस्त को खेल दिवस के दौरान अंतर्राष्ट्रीय दौड़ में उन्होंने भाग लिया था, जिसमें तिहत्तर किलोमीटर की दौड़ उनके द्वारा 6 घंटे में पूरी की गई थी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जिले में उत्तराखंड का पहला ट्यूलिप गार्डन बनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, पिथौरागढ़ जिले में। ये tulip garden 13 district 13 destination जो योजना है उसके तहत पिथौरागढ़ में बनाया गया है और इसे लगभग 50 हेक्टेयर क्षेत्र में बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी, केरल में।
ये जो अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र है, ये महिला उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए केरल में इसको स्थापित किया जाने की योजना है। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड का पहला डॉपलर राडार किस जिले में स्थापित किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, नैनीताल जिले में। ये नैनीताल जिले के मुक्तेश्वर क्षेत्र में इसको स्थापित किया जा रहा है। यहाँ पर ये 360 डिग्री एंगल पर 100 किलोमीटर दायरे में, यानी हर दिशा में 100 किलोमीटर दायरे में ये जो है मौसम की तूफान है, वर्षा है, इससे संबंधित सूचनाएं पहले से दे देगा। ऐसे ही दो रडार और लगाए जाने हैं, एक पौड़ी के लैंसडाउन में और दूसरा टिहरी के सुरकंडा में लगाया जाना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की वर्तमान खेल नीति किस वर्ष लाई गई? सही इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2014 में। अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि इस जो खेल नीति है इसमें अभी संशोधन हो चुका है और अब जो नई खेल नीति है वो अक्टूबर 2020 में आ चुकी है। तो यानी कि अगर इसमें ऑप्शन में अगर 2020 होता तो वो ज़्यादा अप्रोप्रिएट आंसर होता। फिलहाल यहाँ पर 2020 नहीं था तो इसका आंसर 2014 ही सही होगा। लेकिन अगर परीक्षा में आपसे पूछा जाता है और ऑप्शन उसमें 2020 आता है तो आपने चुनना है 2020। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्रालय ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के कितने नए सर्कलों की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन सी, सात नए सर्कलों की घोषणा की गई है। ये सात जो नए सर्कल हैं ये तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और मेरठ में ये जो सात नए सर्कल हैं ये बनाए जाने हैं। उत्तर प्रदेश में दो सर्कल बनाए जाने हैं, झांसी और मेरठ में। बाकी और जो राज्य अभी बताए उनमें एक एक सर्कल हर राज्य में बनाया जाना है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने पहली समुद्री एम्बुलेंस शुरू की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, केरल ने। तो केरल ने जो समुद्री एम्बुलेंस शुरू की है मछुआरों की मदद के लिए इसको किया है और इसका नाम है प्रतीक्षा। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, चंद्रनगर। अभी आ, हमारी जो करंट अफेयर्स की वीडियो है उसमें ये क्वेश्चन दो तीन बार हमने आ, पूछा था क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी हाल ही में 8 जून 2020 को आठ जून 2020 से ये राजधानी है, ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण, और गैरसैंण का नाम चंद्रनगर भी है। तो एक एग्जाम में जो है इस तरह से घुमा के भी इसको पूछा जा सकता है। तो गैरसैंण या चंद्रनगर दोनों गैरसैंण के ही नाम हैं। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड का पहला माइग्रेटरी बर्ड कम्युनिटी रिजर्व कहाँ बनाया जा रहा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, यानी बाजपुर में। तो बाजपुर उधम सिंह नगर में है, तो ये अगर ऑप्शन उधम सिंह नगर के रूप में होगा तो आप उधर उधम सिंह नगर को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, किस राज्य ने प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, तमिलनाडु ने। तमिलनाडु ने ये जो पीएम मुद्रा योजना है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ये 8 अप्रैल 2015 को शुरू हुई थी, 8 अप्रैल 2015 को, और इसमें जो है तमिलनाडु ने ऋण देने में शीर्ष स्थान हासिल किया है। सूक्ष्म, लघु और मध्यम इकाइयों में जमानत मुक्त ऋण इसमें प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, अफ्रीका में। अफ्रीका को डब्ल्यू एच ओ द्वारा हाल ही में पोलियो मुक्त घोषित किया गया है। यहाँ 2000 जो सबसे लास्ट मामला इसका आया था पोलियो का 2016 में नाइजीरिया में आया था, तो अब से कोई यहाँ पर उसके मामले नहीं आए थे पोलियो के, तो इसको पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड सरकार द्वारा नई जल नीति कब जारी की गई थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, 20 दिसंबर 2019 को। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार प्राप्त करने वाली राखी रावत उत्तराखंड के किस स्थान से संबंधित हैं? इसका जो सही आंसर है आ, राखी जो है वो आ, पौड़ी जनपद में वीरोखाल, वीरोखाल स्थान है, वहां से ये संबंधित है। इन्हें 26 जनवरी को 2020 में आ, वीरता पुरस्कार के अंतर्गत मार्कंडेय पुरस्कार होता है, वो इन्हें प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड का ट्रैक ऑफ द ईयर 2019 किसे चुना गया है? सही answer option C, Devkyara Bugyal. Devkyara Bugyal जो कि उत्तरकाशी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड सरकार में पर्यटन मंत्री कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सतपाल महाराज, पर्यटन मंत्री उत्तराखंड के। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 ज्योतिर्लिंगों में से उत्तराखंड में कितने ज्योतिर्लिंग हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए, एक ज्योतिर्लिंग है, केदारनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारहवां है, मनेरी भाली परियोजना किस नदी पर है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, भागीरथी नदी पर। भागीरथी नदी पर उत्तरकाशी में ये जो मनेरी भाली परियोजना है ये। अगला क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति निम्नलिखित में से किसके पदेन अध्यक्ष होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी, राज्यसभा के। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुष्पावती नदी कहाँ बहती है? और सही आंसर है ऑप्शन डी, फूलों की घाटी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड के संदर्भ में हरा सोना क्या है? तो हरा सोना उत्तराखंड के संदर्भ में बांज का जो पेड़ होता है, ओक ट्री जिसको कहते हैं, ये इसको हरा सोना कहा जाता है क्योंकि ये उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा उपयोगी है कई मामलों में, उस पर हम बाद में बात करेंगे। तो ये ऑप्शंस में कहीं पर नहीं है तो इसलिए हम इनमें से कोई नहीं इसे चुनेंगे। साथ ही यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि बांस जो होता है, बैम्बू, बैम्बू को भी हरा सोना कहा जाता है क्योंकि ये बहुत तेज़ी से बढ़ता है, इसलिए इसको हरा सोना बैम्बू को भी कहते हैं। लेकिन उत्तराखंड के संदर्भ में पूछा जाएगा तो बांज का पेड़ इसको हम चुनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भातखंडे संगीत महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो सही आंसर है अल्मोड़ा में। अगला question, State Council of Educational Research and Training ये कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन डी नरेंद्र नगर में। State Council of Educational Research and Training S C E R T कहाँ स्थित है? नरेंद्र नगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी 29 अगस्त को। 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के अवसर में ये जो राष्ट्रीय खेल दिवस है ये मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी ज्योतिबा फुले ने, 1873 में की गई थी और इसे शूद्र और अस्पृश्य जाति के लोगों के उत्थान के लिए इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिन्यालीसौड़ हवाई पट्टी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उत्तरकाशी में, ऑप्शन ए सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में किस स्थान से रंग संस्कृति जुड़ी हुई है? तो रंग संस्कृति यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से दारमा घाटी, वैसे ये व्यास घाटी, दारमा घाटी और चौदास घाटी इनसे जुड़ी हुई है। यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं, रंग समुदाय के लोग हैं, उनकी संस्कृति को रंग संस्कृति कहा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष लीसा का मुख्य स्रोत है? तो लीसा का मुख्य स्रोत चीड़ होता है, चीड़ पेड़ उत्तराखंड के संदर्भ में स्पेशली, साथ ही देवदार का पेड़ भी होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा बायोडीजल का मुख्य स्रोत है? तो बायोडीजल का प्रमुख स्रोत है जेट्रोफा प्लांट। इसे जंगली अरंडी भी कहते हैं, बंगरेड भी कहते हैं, रतनजोत, ये अलग-अलग जगहों में इसके नाम हैं। इसके बीजों से जो है बायोफ्यूल फ्यूल निकाल जा, निकाला जाता है।
अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड में वाडिया शोध संस्थान कार्य करता है, कौन सा कार्य करता है? तो भूगर्भिक सर्वेक्षण का कार्य करता है। ये सभी लोगों का सही आंसर था ये। अगला क्वेश्चन, अब ये सामान्य हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन हैं। हाथ पांव फूल जाना, ये एक मुहावरा है, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? तो मुहावरे का अर्थ है घबरा जाना, हाथ पांव फूल जाना यानी घबरा जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकत्र का विलोम, एकत्र शब्द का विलोम शब्द बताना है। तो एकत्र का मतलब होता है इकट्ठा करना और इसका विलोम हो जाएगा अलग अलग करना, दूर दूर करना या बिखेर देना। तो ये हो जाएगा यहाँ पर विकीर्ण। विकीर्ण का मतलब बिखेर देना, अलग अलग कर देना, दूर दूर कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य चुनना है, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर ऑप्शंस में हम देखेंगे तो ऑप्शन बी जो है दही खट्टा है, दही को पुल्लिंग में लिया जाता है तो दही खट्टा है, ये यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा घर, छोटा आदमी और नीला वस्त्र, इनमें विशेष पद कौन-कौन हैं? तो हम देखेंगे बड़ा घर में बड़ा जो है ये विशेषण है और घर क्या है, ये विशेष्य पद है। ऐसे ही छोटा आदमी में छोटा विशेषण और आदमी विशेष्य पद। नीला वस्त्र में नीला विशेषण है और वस्त्र क्या है, विशेष्य पद है। तो हम देखेंगे तीनों में एक साथ देखेंगे तो यहाँ पर घर, आदमी और वस्त्र, इसमें घर है, इसमें आदमी है और इसमें वस्त्र है, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर एक लोकोक्ति दी हुई है, कोठी वाला रोवे छप्पर वाला सोवे, इसका क्या अर्थ है? तो ऑप्शंस में देखेंगे तो अधिक धन चिंता का कारण बनता है, ये इससे मैच करता है। इसका सही आंसर है कि अधिक धन के कारण चिंता हो जाती है तो उससे नींद नहीं आती है। कोठी वाले, कोठी वाले कौन होंगे? अधिक धन वाले। अगला क्वेश्चन है, समीचीन का पर्यायवाची शब्द बताना है। तो समीचीन इसका अर्थ सत्य से होता है, सत्य या तर्कसंगत, तर्कपूर्ण या न्याय संगत। तो यहाँ से हम ऑप्शंस में अगर देखेंगे तो ये सुसंगत जो है इसका अप्रोप्रिएट आंसर बनता है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 37, ज्ञान के इतने मार्ग और पगडंडियां हैं कि इनमें भटक जाना सामान्य बात है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, युधिष्ठिर में कौन सी संधि है? तो एक शब्द दिया है युधिष्ठिर, इसमें संधि बतानी है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी व्यंजन संधि। युधिष्ठिर, इसका हम संधि विच्छेद अगर करते हैं तो ये होता है युधि प्लस स्थिर, यानी युद्ध में जो स्थिर रहता है उसे कहते हैं युधिष्ठिर। तो यहाँ पर जो नियम प्रयुक्त हुआ है कि अगर सौ से पहले अ या आ से अलग कोई भी स्वर आता है तो उस केस में क्या होता है, ये जो सौ होता है इसको चेंज करके इसके स्थान पर श आ जाता है। तो ये नियम यहाँ पर लगाया है। इसी तरह से जैसे प्रतिष्ठित है या प्रतिष्ठान है या सुष्मिता है, इनमें भी यही संधि यूज होती है। अगला क्वेश्चन, थर्टी नाइन, ये यहाँ पर कृतज्ञ ये गलती से छप गया, एक्चुअल में ये कृतघ्न था, यहाँ पर कृतघ्न, कृतघ्न का सही अर्थ क्या है, लेकिन ये कृतज्ञ छप गया, इसके अकॉर्डिंग आप लोगों ने सही आंसर दिया है, सभी लोगों ने सही दिया है। तो जो कृतज्ञ हो, कि कृतघ्न ये होता तो कृतघ्न का मतलब जो कृतज्ञ ना हो, यानी जो किए गए उपकार को ना मानता हो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, यह मेरी पुस्तक है। एक वाक्य यहाँ पर लिखा हुआ है, यह मेरी पुस्तक है। इसमें रेखांकित शब्द, रेखांकित शब्द कौन सा है, यह, ये क्या है ये बताना है। तो ये सर्वनाम है, निश्चयवाचक, निश्चयवाचक सर्वनाम है। पुस्तक के बारे में बता रहा है कि यह पुस्तक मेरी है। अगला क्वेश्चन, अब ये जनरल रीजनिंग और मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, टेन क्वेश्चंस होंगे। फोर्टी वन है, दी गई तालिका में रिक्त स्थान पर कौन सी संज्ञा आएगी, कौन सी संख्या आएगी। तो यहाँ पर देखेंगे हम, ये रिक्त स्थान है मिड में, तो ये क्या यहाँ पर यूज़ हो रहा है लॉजिक। तो हम यहाँ देखेंगे कि ये जो नीचे के टेबल में जो नीचे की दो रोज़ हैं, इनको ऐड करके ऊपर की रो हमें प्राप्त हो रही है। जैसे five plus three eight, five plus two seven, यानी fifty five plus twenty three करके क्या आता है सेवेंटी एट। ऐसे ही thirty four plus fifty one दोनों को ऐड करते हैं तो हमारे पास आता है एटी फाइव। तो यहाँ पर भी यही होना चाहिए, फोर्टी थ्री में कितना ऐड करके फिफ्टी एट आएगा। तो हम देखेंगे कि फोर्टी थ्री में जब हम फिफ्टीन ऐड करते हैं तो फिफ्टी एट आता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी इसका फिफ्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू। तो यहाँ पर दे रखा है ये ए का अर्थ जोड़ना, बी का अर्थ घटाना, सी का अर्थ गुणा करना, डी का अर्थ भाग करना है। तो इस समीकरण का मान बताना है। तो इसको हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे इसको एक्सप्लेनेशन में देखते हैं। इस तरह से समीकरण है तो हमने अगर हम इसमें सब्सटीट्यूट कर देते हैं, सी का मतलब गुणा करना है, ए का मतलब जोड़ना है, बी का मतलब घटाना है और डी का मतलब भाग करना है। इसको हम सॉल्व करते हैं, किससे करेंगे, डी मास रूल लगाएंगे, डी मास। सबसे पहले डिवीजन, डिवीजन किया हमने, सिक्सटीन को फोर से डिवाइड किया, क्या आ गया फोर। उसके बाद मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किया हमने एटीन मल्टीप्लाइड फोर, आंसर आया two hundred, two hundred fifty two. उसके बाद होता है एडिशन, एडिशन किया हमने two fifty two plus six, two fifty eight, और सबसे लास्ट में सब्ट्रैक्शन, तो टू फिफ्टी एट में से हमने फोर को सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास आ गया टू फिफ्टी फोर, आंसर हो गया ऑप्शन बी two fifty four. Next forty three, एक शब्द दिया है कोरियोग्राफी, इसके अक्षरों में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। और हाँ, एक यहाँ पर हिंट दी है कि एक अक्षर का प्रयोग एक से अधिक बार कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि ग्राफ है, ये ओ जी आर ई है या ज्योग्राफी है, ये तो बन सकते हैं एक से अधिक बार अगर हम शब्दों का यूज़ करें, वर्णों का यूज़ करें, लेकिन फोटोग्राफ नहीं बन सकता क्योंकि टी तो यहाँ है ही नहीं। तो इसलिए ऑप्शन बी इसको हम यहाँ पर चुनेंगे, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फोटोग्राफ नहीं बन सकता। नेक्स्ट फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से विषम का चयन कीजिए। तो हम देखेंगे कि यहाँ जो ऑप्शन में लिखे हुए हैं सितार, बांसुरी, वायलिन, गिटार, ये सारे ही संगीत वाद्य हैं, लेकिन इसमें सितार, वायलिन और गिटार ये तो तार वाले वाद्य हैं, तंतु वाले वाद्य हैं, लेकिन जो बांसुरी है वो फूंक कर बजाने वाला वाद्य है, तो ये इनसे अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, दो संख्याओं का योग 35 35 है और उनका अंतर 13 है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, यहाँ से हमें कुछ नहीं करता करना था, केवल हम ऑप्शंस में चेक कर लेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। ऐसा केवल ऑप्शन सी में हो रहा है कि 24 और 11 को प्लस करेंगे तो 35 आता है और 24 माइनस 11 करेंगे तो हमारे पास आंसर आता है 13। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और वैसे हम इसको इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते थे, आ, दोनों को x और y मान लेते तो x plus Y हमारे पास आ जाता ट्वेंटी, सॉरी थर्टी फाइव और x minus Y हमारे पास आ जाता 13। दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेते तो x और y की वैल्यूज़ हमें प्राप्त हो जाती। अगला क्वेश्चन देखते हैं 46, तीन लड़कियों की औसत आयु है 15 वर्ष, उनकी आयु का अनुपात दिया है तीन अनुपात पाँच अनुपात सात, तो सबसे बड़ी लड़की की आयु बतानी है। तो डायरेक्टली एक्सप्लेनेशन में देखते हैं। हमने मान लिया कि तीनों अनुपात के अकॉर्डिंग मान लिया, अनुपात क्या था तीन अनुपात पाँच अनुपात सात, तो इसके अकॉर्डिंग हमने कंसीडर कर लिया कि एक लड़की की आयु तीन से आया हमारे पास तीन ए, पाँच से आया पाँच ए और सात से आया सात ए। एक की आयु तीन ए वर्ष हो गई, दूसरे की पाँच ए वर्ष हो गई और तीसरे की सात ए वर्ष हो गई। अब हमें दिया है कि इनकी औसत आयु पंद्रह वर्ष है। औसत आयु क्या होती है, यानी सभी जो जितनी भी आयु है उन सबका योग और डिवाइडेड बाई कितनी आयु है या कितनी लड़कियां हैं। तो इनका योग करेंगे three A plus five A plus seven A और लड़कियां कितनी हैं तीन, तीन से डिवाइड कर दिया। ये हमारे पास आया seven plus five twelve plus three fifteen, fifteen A divided by three, तो थ्री से फिफ्टीन कैंसिल हो गया फाइव टाइम्स, सॉल्व करके ए की वैल्यू आ गई थ्री। लेकिन हमें बताना था क्या, सबसे बड़ी लड़की की आयु, तो सबसे बड़ी लड़की की आयु कितनी है सात ए, सात ए और ए की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे थ्री, तो ये हो जाएगा सेवन इंटू थ्री, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, आंसर आ जाएगा ट्वेंटी वन, ऑप्शन सी, इक्कीस वर्ष। अगला क्वेश्चन फोर्टी सेवन, पच्चीस सौ का दो बटे पाँच का चालीस प्रतिशत का तीस प्रतिशत क्या है। ये सीधे इसको भी हम एक्सप्लेनेशन में देखते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो हमने इसको इस तरह से लिख दिया, पच्चीस सौ का दो बटे पाँच, इसका चालीस प्रतिशत यानी चार चालीस बटे सौ और उसका तीस प्रतिशत यानी तीस बटे सौ। इसको हम सॉल्व करते हैं तो आंसर आ जाता है वन ट्वेंटी, यानी ये हंड्रेड में ज़ीरो ज़ीरो, ये हंड्रेड से twenty five hundred, twenty five times cancel हो गया और ये जो हंड्रेड के ज़ीरो ज़ीरो हैं ये कैंसिल हो गए। अब हमारे पास क्या बच गया, ट्वेंटी फाइव multiplied two multiplied four multiplied three divided by five. Five से ट्वेंटी फाइव कैंसिल हो गया फाइव टाइम्स, फाइव टू ज़ा टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी, ये थ्री था, फोर्टी थ्री ज़ा वन ट्वेंटी। तो कैलकुलेशन आप किसी भी तरह से कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। आंसर क्या आएगा, one twenty. One twenty means option D. Next question forty eight, X का मान निकालना है। ये एक सीरीज दी है नंबर्स की, पैटर्न दिया है, इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम सीरीज़ को ऑब्जर्व करते हैं, पैटर्न को ऑब्जर्व करते हैं, तो हम हमारे पास क्या आता है कि जो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल नंबर्स लिखे हुए हैं, जैसे यहाँ थ्री और थ्री लिखा है, थ्री प्लस थ्री सिक्स, और हॉरिजॉन्टल नंबर्स में देखेंगे टू और टू, टू प्लस टू होता है फोर। इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, जो मिड में सर्कल के अंदर नंबर लिखा हुआ है वो हमें मिल जाता है। सेम हम यहाँ भी अप्लाई करेंगे, six plus three nine, three plus four seven, nine into seven sixty three. और यही रूल अप्लाई होना चाहिए इधर भी, फाइव प्लस सिक्स इलेवन, तो इलेवन को किससे मल्टीप्लाई करके सिक्सटी सिक्स आएगा, सिक्स से। और यहाँ सिक्स लाने के लिए फोर तो ऑलरेडी है, तो फोर में कितना ऐड करना पड़ेगा, टू, यानी एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी टू। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नाइन, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। ये फोर फिगर्स दे रखी हैं और इनमें बताना है कि कौन सी आकृति समूह से भिन्न है। तो हम देखेंगे यहाँ, यहाँ और यहाँ, तीनों में क्या हो रहा है, ये दो लाइन एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं। क्रॉस करने के पैटर्न अलग हैं लेकिन क्रॉस कर रही हैं इसमें, जबकि ऐसा नहीं हो रहा है। तो ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ये अन्य से अलग हो जाएगा, विषम हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है, एक पहाड़ में सदैव होता है, पहाड़ में सदैव क्या होता है? पेड़। जरूरी नहीं है कि पहाड़ में पेड़ हों ही, कई पहाड़ ऐसे होते हैं जहाँ पेड़ नहीं होते हैं, जैसे बर्फीले पहाड़ हैं या कई आ, जो मरुस्थल वाले पहाड़ हैं। जल भी ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर हो, जानवर भी ऐसा ज़रूरी नहीं है, बिना जानवर के भी पहाड़ हो सकता है, लेकिन बिना ऊंचाई के पहाड़ नहीं हो सकता है, पहाड़ में ऊंचाई ज़रूर होगी। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। तो ये थे हमारे टेस्ट के 50 क्वेश्चंस, इनको हमने ब्रीफली डिस्कस किया। अब आते हैं रिजल्ट्स पर। तो ये हैं आज के रिजल्ट्स। इसमें हम देखेंगे जो इस बार फर्स्ट पोजीशन पर है मोहित हैं चंपावत से, 48 मार्क्स मोहित ने गेन किए हैं। बहुत बहुत बधाई है मोहित, मोहित कॉन्ग्रेचुलेशंस टू you, बहुत अच्छा आपने परफॉर्म किया है। सेकंड नंबर पर अमित नेगी हैं देहरादून से, 48 मार्क्स इन्होंने गेन किए हैं। ये लगातार बहुत लंबे समय से अपनी सेकंड पोजीशन बनाए हुए हैं अमित नेगी, बहुत बहुत बधाई है अमित। थर्ड नंबर पर हैं चिराग, चंपावत से चिराग हैं, इन्होंने 46 मार्क्स गेन किए हैं, बहुत मिनिमम डिफरेंस रहा है इनमें। इसके अलावा और भी जो कैंडिडेट्स हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहा है। तो आप तीनों को ही टॉप थ्री में पहुंचने के लिए बहुत बहुत बधाइयाँ और आशा करते हैं कि आप आगे भी जो यूके ट्रिपल एस सी द्वारा एग्जाम कराए जाएंगे उसमें भी ऐसे ही अपनी पोजीशन बरकरार रखेंगे। आगे नेक्स्ट देखेंगे तो अनीता चंद हैं हल्द्वानी से, इन्हें 48, 45 मार्क्स गेन किए हैं, बहुत अच्छा। दीपा बिष्ट नैनीताल से 44, पूनम टनकपुर से 43, नीलिमा हल्द्वानी से 43, बहुत अच्छा आप लोगों ने किया है। विनोद हल्द्वानी से 42, मंजू नेगी नैनीताल से 42, मनोज रावत देहरादून 41, अब्दुल हामिद रामनगर 41, हर्षिता रावत बागेश्वर 41, वेरी गुड। नेक्स्ट हम देखेंगे रॉबिन चौहान जौनसारी प्रयागराज से 41, संजय पांडे टनकपुर से 40, संजय पांडे ये दो बार दे दिया इन्होंने टेस्ट। नेक्स्ट है शमशेर सिंह नैनबाग दीवान से 40, ज्ञानी सिंह रामनगर से 40, अशोक कोहली पिथौरागढ़ से 40, राजपाल सिंह उत्तरकाशी से 39। नेक्स्ट इसके बाद संजय कुमार चंपावत से 38, शिवानी चंपावत से 37। नेक्स्ट देखेंगे आशु कुमार हल्द्वानी से 37, सुल्तान हरिद्वार से 37, सुल्तान इन्होंने दोबारा दिया टेस्ट दिया है। गौरव खटीमा से 36, प्रीति देहरादून से 36, आशीष रावत कोटद्वार से 36, करिश्मा पंवार देहरादून से 36, हितेश बिष्ट मुक्तेश्वर से 36, निधि देहरादून से 36, बहुत अच्छा। Next after that Dheeraj Kaushal Tehri से 35, धीरज कौशल दोबारा आ गए। सोहेल तनवीर हरिद्वार से 34, विक्रम कुमार अल्मोड़ा से 34, राजपाल सिंह देहरादून से 34, राहुल बलुटिया हल्द्वानी से 34, लविश जोशी चंपावत से 33। इसके बाद हैं आदि देहरादून से 33, टी के 33, संदीप टनकपुर से 33, मन्नू मलिक रुड़की से 33, दीपक सिंह मेहता चंपावत से 33, सागर चंद्र ऋषिकेश से 31, संजीव श्रीनगर से 31, बबीता बोहरा चंपावत से 30 और नरेंद्र मोदी जी फिर से आ गए देखो श्रीनगर से 30, नरेंद्र मोदी जी को 30 मार्क्स मिले हैं, बहुत अच्छा। नेक्स्ट है एम आई चमोली से 30, उषा धामी पिथौरागढ़ से 30, ममता अल्मोड़ा से 29, दीपा पंत हल्द्वानी से 29। इसके बाद हैं पंकज सिंह बिष्ट पिथौरागढ़ से 28, प्रतिभा भट्ट गुदियाल श्रीनगर गढ़वाल से 28, हिमांशु अल्मोड़ा से 28, महेंद्र सिंह जीना रानीखेत से 28, महेंद्र सिंह जीना दोबारा टेस्ट दिया है। सुमन टमटा टनकपुर से 26, अनिल सिंह बोरा टनकपुर से 26 और दीप चंपावत से 25। ये जिन लोगों ने 50% या उससे ज़्यादा मार्क्स गेन किए हैं उनके रिजल्ट्स को यहाँ पर शामिल किया गया है। आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई, हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।